Hello everyone, welcome back to the channel. आज मैं बिरयानी के लिए एक बहुत ही स्पेशल चीज़ आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसकी कुछ बूंदें डालते ही आपकी बिरयानी बिल्कुल बाज़ार की तरह फ्लेवरफुल बनके तैयार होगी। तो इस चीज़ को आपने कहाँ से ख़रीदना है, कितनी क्वांटिटी में इसे यूज़ करना है और कौन से स्टेज में आपने इसे डालना है, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में आज हम देखने वाले हैं। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको बता दूं, ऐसी छोटी सी कांच वाली बॉटल में ये बिर्यानी इसेन्स आपको कोई भी सुपर शॉप में, जहाँ से आप घर का राशन खरीदते हैं, उस वाली दुकान में बड़ी आसानी से मिल जाता है। ये 28 एम एल की बॉटल मुझे 32 रुपीज़ की मिली हुई है। इसे एक बार ख़रीदने के बाद बहुत लंबे समय तक ये चलती है, क्योंकि बहुत कम क्वांटिटी में हमने इसको यूज़ करना होता है। तो यहाँ पे मैंने सिंपल सी बिरयानी प्रिपरेशन की हुई है। 250 ग्राम चावल मैंने यहाँ पे उबाल के तैयार किए हैं और 250 ग्राम मीट। तो जहाँ पे भी आपने दम लगाना हो तो उस वाले बर्तन में यहाँ पे मीट को आप ट्रांसफ़र कर लें और इसके बाद ये बिर्यानी इसेन्स की कुछ बूंदें आपने इसके ऊपर डालनी है। 250 ग्राम मीट के हिसाब से मैंने यहाँ 3-4 बूंदें ऐसे यहाँ पे स्प्रिंकल कर दी है। इसके ऊपर हम लगाएंगे चावल और चावल की लेयर देने के बाद इसको आपने दम लगाना है। अगर थोड़ी सी ज़्यादा क्वांटिटी में आप बिरयानी बनाने लगे हो तो चावलों के ऊपर भी कुछ बूंदें आपने इसकी स्प्रिंकल कर देनी है, ताकि चावलों के ऊपर भी बहुत अच्छा जायका निकले। यहाँ पे बिरयानी मैंने कम क्वांटिटी में बनाई हुई है और हल्का सा लाइट फ्लेवर मैं पसंद करती हूँ, तो इसकी वजह से खाली मीट के ऊपर मैंने ये इसेंस को डला हुआ है। आप चाहे तो चावल और बिरयानी दोनों के ऊपर इसको स्प्रिंकल कर सकते हैं और नॉर्मली आप जैसे बिरयानी में दम लगाते हैं वैसे ही आपने इसमें दम लगाना है। इस इसेंस को आपने पुलाव के अंदर भी आप यूज़ कर सकते हैं। बड़ा बेहतरीन पुलाव बनके आपका तैयार होगा। और जब भी इस इसेंस को आप यूज़ करें तो बाकी सारी चीज़ें जैसे रोज़ वाटर, केवड़ा वाटर, ये सारी चीज़ें आप स्किप कर दें तब भी आपकी बिरयानी बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल बनेगी। बस इस बिर्यानी इसेन्स की वजह से ही आपकी बिरयानी में सारे चीज़ों का फ्लेवर आएगा, सारी चीज़ों का जायका आएगा। तो कमेंट में ज़रूर बताएं कि ये चीज़ आपको ज़रा भी हेल्पफुल लगी है कि नहीं, आपकी बिरयानी फ्लेवरफुल खुशबूदार बनके तैयार होती है कि नहीं, इसका एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करें। कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि और कौन से रेसिपीज़ या फिर और कौन से वीडियोज़ आप देखना चाहते हैं। ऐसे नई नई नॉनवेज रेसिपीज़ और उनसे जुड़ी सारी ट्रिक्स एंड टिप्स के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें।